Hello everyone, welcome to exam review, आप सब्सक्राइब के चैनल के स्वागत है आज की जो क्लास है वो 10th क्लास की mathematics की क्लास है हम NCRT के chapter number 3, 3 के अंदर exercise 3.1 and 3.2 discuss करेंगे इससे previous वीडियो के अंदर मैंने chapter number 3 का introduction दिया था कुछ चीजे discuss करी थी, जैसा की polynomials क्या होते हैं, polynomials के types क्या होते हैं, condition of polynomials फिर आपको ये भी बताया था कि linear equation 1 variable क्या होता है, 2 variable क्या होता है फिर graphical representation बताया था linear equation का आज हम exercise 3.1 के कुछ questions करेंगे फिर exercise 3.2 के अंदर हमारे पास जो 3 solutions होते हैं, किसी भी pair of lines के वो discuss करेंगे कि हमें एक solution मिल रहा है, एक भी solution नहीं मिल रहा है, या फिर infinite many solutions मिल रहा है जिसे हम intersecting lines, या parallel lines, या फिर coincident lines भी बहुते है So, session start करने से पहले, अगर अभी तक आपने exam review channel को subscribe नहीं किया है Please subscribe to the channel and don't forget to press the bell liking button so you get the latest notification and updates So, लेते हैं exercise 3.1 का first question So, मुझे पता है कि आप सभी के पास NCRT books है, तो मैंने question लिखा नहीं क्योंकि question आपके पास already है So, मैं सीरा उसके question को read out करूँगा और उसका solution प्रोवाइड करूँगा क्योंकि question लिखना और फिर वापिस video को reset करना So, it's quite difficult for me So, आप सब जो भी लोग अगर video को देख रहे हैं तो Please अपने NCRT book अपने साथ रखके इस video को देखे ताकि आपको जो question जो मैं discuss करा रहा हम वो already आपके book में बिल जाएंगे So, आपकी text to book NCRT exercise 3.1 का first question देखते हैं Question कह रहा है आपताब tells his daughter 7 years ago I was 7 times as old as you were there फिर आप also 3 years from now I shall be 3 times as old as you will be Isn't this interesting? रेप्रेजेबरिकली और ग्राफिकली So, अमार पास एक wording problem है जिसके अंदर आपताब और आपताब की doctor के Age के बारे में discussion हो लगा है Clear रहे? अच्छा, अब कह रहा है आपताब कह रहा है अपने daughter को 7 years ago अपन सबसे पहले बाद जो आपताब की जो age है इसको मान लेते हैं X आपताब की जो daughter की age है इसे मान लेते हैं Y अच्छा, जब कभी भी आपसे question के अदर ऐसे sentence आजाता है कि 7 years ago या 7 year hence ago का मतलब यह होता है कि जो भी जो आपको जो time दे रखा है जैसे 7 years ago 7 years ago इसका मतलब 7 साल पीछे और अगर hence यूज़ हो जाता है जैसे 7 year hence 7 year hence इसका मतलब 7 साल बाद की कानी है इसका मतलब होता है पहले की बाद चल दी और hence का मतलब होता है बाद की बाद चल दी अच्छा, अब इसने कह रखा है कि 7 years ago तो 7 years ago में यह भी तो 7 साल पीछे जाएगा यह भी तो 7 साल पीछे जाएगा इसा तोड़ना है कि 7 साल पीछे सिर्फ आफ्ता भी जाएगा आफ्ता भी डॉक्टर की बाद यह 7 साल पीछे जाएगी अगर आप कहता हो कि मेरी एज 7 साल पहले यह थी तो जो कोई भी है या जो कोई भी परसन मौजूद है इस सब्सक्राइब में गला है यह साथ साल पहले आफ्ता इस तो हो जाएगी तो शाज घटा देंगी सात से Garcia में इस से अरे मैं से साथ साल गादमी कि इंख क ये गटा डिया मैं कि अभ्या है अब कि आफता आप बोल रहा है, I was seven times as old you were then, I was, मतलब आफता आप, क्या था, seven times था, जो उसकी डॉर्टर की age थी, 7 साल पहले, ये इसकी डॉर्टर की age थी, 7 साल पहले, डॉर्टर की age जो 7 साल पहले थी, उससे seven times जदा था, कौल, आफता आप था, तो first equation आगी है हमार पास, x minus seven is equals to seven bracket में y minus seven, ये first equation आगी है हमार पास, सबको clear है, अचा next पर चलते हैं, ये पास equation है, अब इससे फट्दर सॉल करोगे, आप तो x minus seven is equals to seven y minus का 14 है, clear, ये है, अगर इसको इस तरफ लेके आजा तो, x minus seven y is equals to minus का 49 प्लस का seven, तो कितना आजाएगा हमार पास, 35, minus का 35, sorry, 42, minus का 42, इसको इदर लिग देता है, पास equation को, ठीक है, अब चलते हैं, next case पर, next पर हमार पास, also three years from now, from now का मतलब ही क्या होता है, कि तीन साल बात की बात कर रहे हैं, hence या फिर now, इन सब वर्ड का मतलब होता है, बात की बात, तो three years from now, मतलब आज से तीन साल बात, तो तीन साल बात इसकी age क्या हो जाएगा, x plus three, इसमें तीन साल जुड़ जाएगी, इसमें भी कीन साल जुड़ जाएगी, मराबर, आज से तीन साल बात, I shall be three times, मतलब आफ़ तब कहता है, I will be three times as old you will be, मतलब जब तुम, तीन साल बात, जो तुमारी age हो जाएगी, उस से three times जादा, मेरी age हो जाएगी, clear, तो बनाते हैस कभी, तो ये आफ़ताप, आफ़ताप age, three years from now, will be three times, her daughter's age, three years from now, मतलब जो उसकी जो डॉटर की age थी तीन साल बात, उसका तीन गुना किस की age हो जाएगी, आफ़ताप की age, तो ये हमारे पास किया हो जाएगी, second equation नहों हो जाएगी, clear, so we have x plus three is equals to three y, बस नहीं, इसको इदे रिलेक है, x minus three y, और 9 में से तीन गया, कितना बस गया जाएगी, पराबर, ये में पास second equation ना जाएगी, जट लिया, अच्छा, अब कहरे रखा है कि algebraic expression बनाईए, तो हमने algebraic expression बना दिया, अब इसको graphical representation में भी बनाना है, मतलब इसका जो graph भी बनाना है, graph बना के देख लेते हैं, जो graph बना लेते हैं, इसका graph बना लेते हैं, ये फर्स equation ले लेता हूँ, इसके अंदर हमारे पास ये फर्स equation है, इसके अंदर में x दाल देता हूँ, तो y की value क्या आएगी वो देख लेता है, 1-7y is equals to minus 42, is that clear? तो ये अगर 1 इस तरफ चला जाएगा, तो minus का 7y, तो minus का 1, तो minus का 43, तो ये minus से minus cancel, y is equals to 43 by 7, ये 7, 6 जा 42, ये 6.something आएगा मैं पास y की value, around 6 ही लेने थे approximately, तो y की value मैं पास 6 आ जेगी approximately, 6.1 मैंने consider नहीं किया, approximately 6 ले लिया, नेक्स जलते हैं, इसी equation के अंदर, मैं क्या ले लेता हूँ, x की value, minus 2 ले लेता हूँ, x जब क्या ले ले हैं मैंने minus 2, बराबर है, तो ये मेरे पास हो जाएगा, minus का 2, minus का 7y, is equals to minus का 42, is that clear? तो इस तरफ ले जाएगा, minus का 7y, is equals to minus का 42, plus का 2, जो कि मेरे पास क्या आजाएगा, minus का 40, minus का 7y, बराबर है, minus का 40, minus का 7y, minus minus अंभी भी कैंसल, y is equals to 40 upon 7, 75 जब 35 होता है, फिर 50, 77 जब 49, 5.71, is that clear? तो x is equals to minus 2 पे, y मेरे पास क्या आजाएगा, 5.71, बराबर है, और एक ओर क्या आजाएगा, डाल देचा इसके अंदर, x is equals to 3 पे, x is equals to ये मेरे पास minus का 7y, plus का 3 उदर चलाएगा, minus का 3 तो मेरे पास कितना बच जाएगा, minus का 45, so minus minus cancel, y is equals to, sorry, plus का 45, upon 7, 7 6 जा 42, 6 जा 42, 45, minus 42 3, 0, 7 4 जा, sorry, 7 4 जा 28, 2 0, 7 जा 14, 6, 6.42, clear है, यह तो मैंने first के निकाल दिये, उसी तरह second equation के भी निकाल देते हैं, अबन values के graph output कर देगी, x में डाल देता हूं मैं, plus का 2, यहां पे 2 डाला बने, तो 2 minus का 3y is equals to 6, clear है, तो इसको इधर ले जाओंगा, तो minus का 3y, और 6 minus 24, परावर है, so y is equals to 4 by 3, minus का, जो कि क्या हो जाएगा, 1.33 minus का, so x is equals to 2, पे में पास y की value क्या आ जाएगी, 1.33 minus का, x is equals to, minus का 1 डाल दे लेगा ID value, date capita पट, यह minus का 1 बने उदर जाके plus का 1, so minus का 3y is equals to 7, so y is equals to 7 by 3, minus का, जो की हो जाएगा, minus का 2.33, ले ने, so y में पास हो जाएगा, minus का 2.33, last value, last value put कर देता हूं, x is equals to 0 डाल देगा, x is equals to 0, कुछ भी value डाल सकते हैं, clear है, x 0 डालों में तो मेरे पास क्या आदेगा, minus का 3y is equals to 6, so y is equals to minus का 2, is that clear, so y मेरे पास क्या आदेगा, minus का 2, बराबर, चलते हैं अगर, graph की तरफ, अगर, यह बिल्कुल प्रॉट टाइन नहीं बन सकती है, तो अगर आप इसी graph को graph note book में sketch करोगे तो बिल्कुल अच्छे से graph बनेगा, तोड़ा सा कर ऊपर लीशे हो जाता है तो, प्लीज माप कर देना, यह बने सा हैं से नहीं पासे असे असे पैसे हैं यह यह असे भी पासे असे सिस, फास्स.. पासे जैनुएर ।ोड़ीजिफ्त पासे से आ गता है। यह पॉज़ीब यह नुज़ीब, यह फॉजीब 256 सूरी जीब 5 six seven eight nine and ten and ten and there we we have minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7, minus 8 या पर minus का 1, और सोरी minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, minus 7, minus 8, minus 9, इना होंगे या पर देखते हैं, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 5, minus 6, 7, minus 8, minus 9, minus 7 ये सबसे पहले इस इक्वेशन की जो कोडिनेट्स हैं, वो रखके लाइन बनातों, x1 पर y6, ये रहा x1 पर, और में पास y6, ये इस तरह पास देगा ने पास बराबर, x is equals to minus 2, x is equals to minus 2, और y क्या है, 5.71, तो में पास, 5.71 लगपर गिदर आएगा, और minus 2 next we have x is equals to 3, x हमार पास 3 जाएगा, and y is equals to 6.42, so y is equals to 6.42, so it's around ये देखो, ये स्टेट टाइन बन दी, ठीकर ये स्टेट टाइन बन दी, ये स्टेट टाइन है ना, next we have, ये बना लिए आपर है, x is equals to 2 पर, y is equals to minus 1.33, x2 और minus 1.33 तो around याट आ जाएगा, next we have, x is equals to minus 1, so x ये दा minus 1, और y क्या है, minus 2.33, so ये मिरे पास, इंदर आ जाएगा, minus 2.33 रिल बी, somewhere around here, next we have, x is equals to 0, x 0 पर मिरे पास क्या है, y minus 2 ये दा, ये पॉइंट, clear? तो आप ये देखोगे, ये जो graph बना है, ये बिल्कुल ये parallel line सर्दी है, अगर आप अपने जो graph notebook में plot होगे, ये बिल्कुल क्या है, parallel line का representation है, तो हमारे पास दो lines थी, linear equation 2 variable, इन दोन lines था, अगर मैं combined graph analysis करूँगा, तो मेरे को result में देखने को मिला है कि मेरे पास क्या है, ये parallel line सर्दी, clear? और अगर आपके जो graph notebook में, अगर ये पॉइंट ये ऐसा मतलब टिल्ट है, मतलब ये line parallel भी नहीं हाके, ये कही ना कहीं inclined है, तो ये समझ लेना ये कहीं ना कहीं पॉइंट पर जाके meet करेंगी, तो मैं यहाँ पर decide नहीं करपा हुआ कि ये parallel है, यहाँ फिर कहीं पर जाके meet करेंगे, आप अपने graph notebook में अच्छे से sketch करना, parallel line की जो खासत ये होती है कि आप कहीं पर भी इन दोनों line के distance measure करेंगे बीच में, वो सब क्या बराबर होना जी? अगर कहीं पर भी unequal distances है, इसका मतब कहीं नहीं हो, तिसी एक single point पर meet करेंगे, is that clear? लेते हैं, next question. आप अपने book के अंदर देखिए, next question. अब देखो, मैं आपको second question करा रहा हूं, second question के अंदर भी मैं algebraic representation करूंगा, clear है? और जो geometrically या आपको graphically representation है, वो आपको खुद को करना पड़ेगा. Graphical representation आप खुद कर लेना, मैं आपको algebraic equation बनाना बता रहा हूं, और third question आपके लिए homework है, so exercise 3.1 यहां पर complete होगी, first question totally मैंने करा दिया, second के अंदर मैं equation बनाना बता रहा हूं, जो भी geometrically expression है, वो आपको खुद को करना पड़ेगा, player, और third तो पूरा आपको करना, equation भी आपको बनानी है, और geometrically representation मतलब आपकी जो geometry book के अंदर इनकी जो lines है, उनका representation मतलब graph भी बनाना है, तो second question करता है अपन, the coach of a cricket team buys three bats and six balls for rupees 3900, so अब ये cricket team का coach, तीन बैट और, तीन बैट और six balls कितने में खरीबता है, 3900 में 3900, three bats and six balls, three bats और six balls उसमें कितने में खरीबता है, 3900, clear, so let, एक bet की जो price है, one bet price be, price be x, and let, one ball, price b, y, price b, buy, तो इससे equation कितने आजगी, तो तीन bet फी the total price कितने आजगी, एक bet की price is x, तो तीन bet की price कितने आजगी, 3x, एक ball की price ए y, तो six balls की price कितने आजगी, six y, और total cost कितने में में मिलेगी, मह Alors height total cost कितने बन जाएगी, रुपीज 3900 क्लियर है रुपीज मतले है यह आपकी पॉस्ट एक्विशन सिंपल है सेकंड बन इस लेटर शीप बाइज अनदर बैट एंड थ्री मोर बॉल्स अब अगली बाल वो क्या कर रहा है अनदर बैट बतब एक बैट खरीदता है क्लियर है एक बैट खरीदता है और क्या खरीतता है शार्ट में थ्री मोर बॉल्स और तीन बॉल और खरीदता है और इसकी कितनी कोस्ट है लगेन अरगई अब नहीं है पता है कि लेट बन बैट पर एक्स तो एक्स और तीन बॉल कि कितनी आ называется एक बॉल की प्राइस से वाय तो तीन बॉल की इतनी आ जाएगी त्री वाय इस इंकरस्टू और तीन बॉल इनकी कंपाइंड कॉस्ट निकल के कितनी आएगी हरी इन डेट सो आपकी यह हो जाएगी सेकेंडी कुछिछ एक लेर है आप सभी को अच्छा यह एक्सरसाइस हो अपनी जो ग्राफिकल नोट्बूक है उसके अंदर ड्रॉ कर दीजिएगा और थर्ड कोशन आपको इक्वेशन भी आपको बनानी है और ग्राफिकल दीप्रसेंटेशन भी आपको बनानी है अगर कोई डाउट होता है तो प्लीज कॉमेंट सेक्शमें में बता देना मैं व अब आता हैं 3.2 का इंट्रोडक्शन कि exercise 3.2 में क्या देखे को मिलेगा अपनको देखो अब क्या है आपके पास exercise 3.2 में आपके पास दो लाइन्स होगी अदर पेर ओफ लाइन्स दे रखी होगी जैसे 4x प्लस 8y is equals to 10 और 3x प्लस 18y is equals to 27 यह आपके पास फर्स लाइन्स है यह सेकंड लाइन्स है यह पेर है पेर आप लीनेर इक्वेशन इंटू बेर अब जब आप इन दोनों इक्वेशन का combined graph बनाओगे तो उनके graph के क्या-क्या output हो सकते हैं द्यान से सुनिएगा आप इन दोने इक्वेशन के जैसे हमने 3.1 के 1st question के अंदर क्या किया था दोने इक्वेशन के जो combined graph बनाओगे उनका क्या possible output है या क्या possible graph हमें देखने को मिलेगा इसका जो आप ग्राफ बनाओगे इन दोने equation का हमारे पास 3 possible case आते हैं जिनमें आप ग्राफ देखने को मिलेगा एक तो यह हो सकता है आपको पता है कि individually अगर आपन linear equation in two variable किसी एक equation का अगर आपन individually graph बनाते है तो straight line मिलती है clear है अच्छा तो हमारे पास first case क्या है कि graph ऐसे बन जाएगा कि यह जो line है दूसरी line को एक point पे intersect करेगी एक line है जो दूसरी line को क्या करेगी intersect करेगी let's suppose यह first line का graph है और यह कौन सा यह second line का graph हो जाएदा clear है यह दोनों क्या करेगी एक point पे intersect करेगी और एक second condition क्या है जाएगी हमारे पास कि दोनों हमारे पास क्या चल दिए बिल्कुल parallel चल दिए यह first equation का graph है यह second equation का graph है clear है इसको go to intersecting यह वजाएगा आपके पास parallel and the third one is यह first line है उसी के उपर second line भी आजाती है उसी के उपर आपकी क्या रहेगी second line भी आजाती है जासे first line है उसके उपर just उपर क्या second line भी आजाती है इसे बोलते है coincident coincident clear है यह हमारे पास third condition अच्छा ध्यान से समझे इंट्रसेक्टिंग line parallel lines और coincident line का मतलब क्या है intersecting line का मतलब यह दोनो lines का एक point पर meet कर रहे हैं मतलब एक हमारे पास एक ऐसा point होगा जो इस line के अंदर भी होगा और इस line के अंदर भी होगा एक हमारे पास ऐसे xy के coordinate होगे यह ऐसी xy की value होगी जो इस line में भी आ रहे हो इस line में भी आ रहे है clear है तभी तो एक point पर meet करेंगे common point होगा उनका इसके अदर देखो इस line का दूसरे वाले line से कुछ लेना दे रहेंगी कोई भी point नहीं मिल रहा है तो कुछ देना देना नहीं है यह अपने अपने रास्ते है इसके अंदर भी होगा हों कह सकते हैं कि हमें एक solution मिलेगा one solution clear है इसका हमें एक solution मिलेगा इस line का कोई भी solution नहीं मिलेगा क्योंकि यह लाइन नहीं करें यह अपने कान एक खुच चलेंगें मतलब यह कहरें क Jan Va P क्यों प्लीर और कोंश्टनिंट के हमार पाश किया रहा है इन्फानायम मेनी सोल्यूशन। कैसा आएँगे इंफानायम मैनी सोल्यूशन। ज्याव से समझना। इन्फानायम मैनी सोल्यूशन। है यह हमारा पार फॉस्ट लाइन थी इसी को पर सेकंड नागी बराबर है तो कोई भी पनाइन इस लाइन में बहुत सब्सक्राइब होंगे और हर पोईंट की क्या रहा है पर्स और सेक्ड डोने में आ रहा है तो यह भी सोलीशन हो जाएगा यह भी सोलीशन यह भी सोलीशन और हमें पता है कि एक सिंगल लाइन के अंदर infinite points हो सकते हैं तो इसलिए इसके अंदर infinite solutions होगे इसे बोलते हैं कोइसटेंट इसे बोलते हैं परलल परलल मतलब कोई भी आमार पास कॉमन्स नहीं है तो कोई सोलीचन नहीं निकलेगा इसके नहीं निकलेगा नुह सलीचन and the first one is intersecting that is 8 point पर intersect होंगे clear है यहाँ पर हमारे पास बहुत सारे x-y coordinates common होंगे यहाँ पर हमारे पास aps or x-y coordinates common नहीं है इसलिए no solution तो काली सब्सक्राइब है आपको कि अगर हमारे पास pair of linear equations in two variable है और इंडो 9 का अगर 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 अगराफिकल representation करते है तो यह थी cases ही बनेगे और कोई case नहीं बनेगा यह तो क्या है यह बिल्कुल parallel है प्लिए रहे रहे पैरलल है बिल्कुल पैरलल है यह फिर आमारे पास का क्या है कंडिशन वो देखते हैं और डिस्कुस करते हैं इंटर्सेक्टिंग लाइस पी जो कंडिशन है वो देख लीजिए A1 upon A2 is not equal to B1 upon B2 यह होदी इंटर्सेक्टिंग जिसके अंदर exactly एक solution होता है exactly one solution clear second one अमर पास होती है infinite many solution इसके अंदर क्या होता है that A1 upon A1 upon A2 is equal to B1 upon B2 is equal to C1 upon C2 यह होती हमर पास coincident coincident times or in case of solution say infinite many solution infinite many solution and the third one is A1 upon A2 is equal to B1 upon B2 but not equal to C1 upon C2 यह हमार पास होती है parallel lines और इसमें कोई solution नहीं है clear है अच्छा अब A1, A2, B1, B2, C1, C2 क्या है इस equation को अगर आपन जनरल form में लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे 4X प्लस 8Y मानस का 10 is equal to 0 और general equation के आपने थी AX प्लस BY प्लस C is equal to 0 तो इसके अदर क्या हो जाएगा यह हमार पास X का जो coefficient है वो A1 हो जाएगा Y का जो coefficient है वो B1 हो जाएगा और हमार पास जो constant है वो क्या हो जाएगा मानस का 10 is equal to 0 तो C1 यह है साइन को भी consider करना है यहाँ पर देखो A1 इसके आगे साइन किया है प्लस का 4 प्लस का 8 मानस का 10 इस तरह उसी तरह इस वादी अब अपनने first equation को क्या 1 से denote कर दिया इसके जो constants थे A, B, C इसको 1 से denote कर दिया जो second equation है इसको क्या 2 से represent कर दूंगा मतलब यहाँ पर हमार पास equals to 27 इसको इधर नहीं होगा तो minus 27 is equal to 0 हमार पास X का जो coefficient है A2 बहुत second line है इस तरह फूर से representation करूंगा A2 B2 और यह में पास हो जाएगा C2 clear है A1, B1, C1 और A2, B2, C2 क्या होते है equation के अंदर आईए देखते हैं हमार पास line की जो condition जो intersecting coincident और parallel line satisfy करेगी देखते हैं अचा एक चीज़ और जब आपके पास ऐसे आदाता है A1 upon sorry A1 upon A2 is not equal to C2 B1 upon B2 is not equal to C1 upon C2 ऐसा भी case आजए है जब कोई भी एक दूसरे का बरावर्ट नहीं होगी तब आप कोगे कि सर ऐसे कोई condition है नहीं देखो आपके पास intersecting lines क्या क्या क्यती है जब intersecting lines यहाँ पर ही satisfy हो रही है तो यह condition इंट्रसेक्टिंग क्या इंट्रसेक्टिंग अंदर होता है कि A1 A2 आपके B1 upon B2 के बरावर्ट नहीं होता तो यह भी क्या है कि intersecting गई है करणा यह इसमें confusion मत है कि सब C1 C2 अगर बरावर हो जाएगा तो भी तुल अन्मारła पास क्या कुश का कुछ फरक नहीं पड़ेगा कर खलें कि यह अन्मार पास क्या A2 is not equal to B1 upon B2 यह पर इंट्रसेक्टिंग की क कंदिशन यह कॉछ скорее जैसे हमारे पास equation है x minus 2y is equals to 0 और फिर है 3x plus 4y minus 20 is equals to 0 इसके नदर क्या हो जाएगा a1 क्या हो जाएगा x के coefficient मनला पर a1 हो जाएगा आपके पास 1 ये 1 लिखने दो कुछ पर रखने पड़ेगा ये a1 b1 क्या हो जाएगा minus 2 और c क्या हो जाएगा कुछ नहीं तो 0 भी है अगर ये इदर लिया हो गया minus 0 is equals to 0 minus 0 कुछ नहीं होता है तो c1 क्या हो जाएगा minus 0 confusion नहीं अगर c आपके present नहीं equation में तो उसको 0 माल लोना clear है और उसी तरह अगर आपर इसमें देखेंगे तो a1 ये रहा 3 b1 क्या हो जाएगा plus का 4 and c1 will be minus का 20 अच्छा आप करते है a1 upon a2 a1 है 1 upon a2 कितना हमार पास 3 1 by 3 अभी इस equals to लखेंगे not equals to जो आएगा तब not equals to लगा देना तो अमारे पास क्या है b1 b1 क्या है minus का 2 और इसके अंदर जिया है a1 upon a2 clear a1, b1, c1 representation करना बता दिया a2, b2, c2 क्योंकि ये second line है इसके second से representation करा है अच्छा intersecting lines ती जो condition हो क्या है क्या है ती a1 upon a2 a1 हमार पास 1 और a2 हमार पास 3 अभी equals to लिख रहे है next देखिएगा b1 हमार पास क्या है minus का 2 और b2 हमार पास क्या है plus का 4 इसको अब इसको solve भी करोगे 2, 1 जा 2, 2, 2 जा 4 तो मिरे पास क्या आ जाएगा minus का 1 upon 2 so minus का 1 upon 2 अभी ये चीज़ इसके बराबढ़नी है तो कौन से condition होगी intersecting वाली अब जो बार की c1 upon c2 का comparison हो आप नहीं भी करोगे तो भी सलेगा क्योंकि intersecting lines की condition तो follow भी so ये हमार पास कौन सा केस था intersecting का था next देखते है next हमार पास है 2x plus 3y minus 9 is equal to 0 4x plus 6y minus 18 is equal to 0 so आपके पास a1 ये रहा b1 ये रहा c1 ये रह a2 ये रह b2 ये रह c2 ये रह देखते है a1 upon a2 2x4 अभी equals to लख रहा है not equals to आ जाएगा तब not equals to लगा देगे clear है या फिर मत लगा हो confusion मत लो 2x4 a1 upon a2 b1 upon b2 will be 3 by 6 अच्छा plus का sign हमार पास देखो plus का 3 plus plus का 3 plus का 6 sign कंसेडर करना है please और फिर हमार पास क्या है minus का 9 इसको अगर solve करूंगो देगे क्या जाएगा बन बाटू इसको 3 plus 3 3 plus 6 और यह मेरे पास minus से minus cancel 9 plus 9 9 जाएगी तो a1 upon a2 is equals to b1 upon b2 is equals to c1 upon c2 यह condition coincident का है इसका मतलब इसका मतलब इसका जो solution से क्या है infinite many solutions last case देखते है और फिर देखेंगे consistent क्या होता है inconsistent pair of lines क्या होता है कि कोई pair of lines हो consistent है या inconsistent है और फिर आज के session को end करेंगे so last case देखते है last we have x plus 2y minus 4 is equals to 0 2x plus 4y minus 12 is equals to 0 so here आपका आए 1 मतलब x कतो पोफिश्ट एम मतलब 1 here आपका आपका आए 2 sorry b1 a1 b1 and this one is c1 a2 b2 एड इस वन इस सिटू यह एड अच्छा एबन अपन फॉन पार फिर हमार पास्ट बीवन अपन वी टू दो गारे नहीं अचिन लागा रही तो यह इसको सॉल्ल करेंगे तो यह तो 1 by 2 गी रहेगा, यह 1 by 2 आ जागा, इसको solve करेंगे 4, यह minus से minus कहेंचिल, 4 अंजा 4, 4 ती जा 12, अब देखो, यह इसके बराबट है, लेकिन यह इसके बराबट नहीं है, और यह condition किसकी होगी है, पैलर लाइन की, तो पैलर लाइन के अंदर, even upon a2 is equal to b1 upon b2, but b1 upon b2 is not equal to c1 upon c2, therefore we have no solution, and this pair of lines are parallel lines, clear है, तो अब लास्ट पार्ट discuss करते हैं, और इस exercise की जो question से वो खल discuss करेंगे, मैंने आपको जो main कस्ट था इस chapter का, वो मैंने बदा दिया है, कि main आपको क्या करना है, इसके अदर, आप questions भी लगा सकते हैं, और वैसे भी अपन कर डिसकुस करेंगे equations, तो आईए लास्ट पार्ट देखते हैं, consistent और inconsistent क्या होता है, आपको क्या, दो लाइज दे रखी होगी, मतलब pair of lines दे रखी होगी, planar equation in two variables, let's suppose यह line यह है, 4x plus 8y is equals to 12, and next one is 5x minus 125y is equals to 625, यह दो lines है मार पास, अच्छा, अब यह दो lines है, अब आप से पूचा जाएगा, क्या यह दो lines consistent है, inconsistent है, consistent हो होती है, जिनके solution होते है, चाहे हो एक हो या अनेक हो, मतलब या तो सिर्फ एक हो या बहुत साल हो, लेकिन अगर solution है तो consistent है, और inconsistent क्या होती है, कि आपके पास, उन lines के कोई भी solution नहीं हो, तो simple है, consistent हो हो जाएगी, जिसके अंदर दूप इसे लाजेंगे, एक तो intersecting के, and the next one is, coincidence के, जो मैं आपको बतारेगा, और inconsistent मतलब कोई भी solution नहीं, और आमें पता है, यह किसके अंदर मिलता है, तो बस, जब pair of equations आपकी जो solution देंगे, चाहे वो एक दे या बहुत सारी दे, बहुत सारी solutions दे, तो वो तो हो जाएगी consistent, consistent के अंदर intersecting और coincidence कोई भी आजेगी, मतलब अगर आपका जो lines का result है, वो अगर intersecting आ रहा है, तो इसका मतलब वो हमारे पास consistent solution है, and the second one is, अगर आपके पास coincident आ रहा है, तो solutions तो आ रहा है, तो इसका मतलब वो pair of lines के consistent है, और inconsistent वो lines हो जाएगी जब हमारे पास sponsor case आ जाता है parallel line का, जिसके अदर हमें पता है कोई भी solution नहीं मिलता है, clear guys, so I hope आपको आज का session वो अच्छा लगा होगा, session थोड़ा लंबा हो गया है, so please ऐसा मत कीजिएगा कि बीच में session को drop कर दो आप, आप please session को start, starting से लेके end तक देखेगा, और अगर कुछ भी doubt आता है regarding your exercise, कुछ भी question आपसे नहीं होता है, तो please comment section में NCRT का remark डाल दीजिए, कि exercise 3.1 का this part में सौल नहीं हुआ sir, please next video में बता दीजिए, so मैं बता दूँँगा, so thank you all of you, and please इस video को जादा जादा like कीजिए, share कीजिए, अपने friends और relatives के साब जो भी 10th class के अंदर है, so thank you everyone and have a nice day.